हाय गाइस, एक बार फिर से आप लोगों को एस्पेक्ट्रिक्स में स्वागत है। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं वो Ashram paddhati का जो मेंस हुआ है उसके सारे सब्जेक्ट्स के हम लोग Cut Off देखेंगे, physics, maths, bio, chemistry, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग जो देखेंगे एक एक करके जो है डिटेल में सबको देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि एक क्राइटेरिया मैं आप लोगों को बता दूँ, जैसे कि 300 मार्क्स का जो हमारा था वो कंपलसरी वाला पार्ट था, प्लस 100 मार्क्स का जो था वो हमारा, और सॉरी ऑप्शनल पार्ट 300 मार्क्स में, और जो कंपलसरी वाला पार्ट था वो 100 मार्क्स में, टोटल 400 मार्क्स हैं। तो इसका 40% चलिए निकाल लेते हैं। तो देखिए 40% लगभग 160, अगर जिसके मार्क्स 160 से नीचे आ रहे हैं तो वो सीट वो गई, ठीक है, वो भूल जाए, क्योंकि एक मिनिमम क्राइटेरिया होता है, ठीक है, जो आयोग की तरफ से डिसाइड होता है कि 40% आप लोगों को क्रॉस करना ही है। अगर ये 40 क्रॉस आप लोग क्रॉस नहीं कर पा रहे हैं तो ठीक है, वो जो है स्टूडेंट्स आउट हो चुके हैं, कंपटीशन से बाहर हैं। अगर ज़्यादातर वही हुए, जैसे 25 सीट्स हैं तो मान लेते हैं कि उसमें 20 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका क्राइटेरिया क्रॉस है, लेकिन अब 5 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका क्राइटेरिया क्रॉस नहीं है, तो 5 सीट बच के चली जाएंगी, ठीक है, ये सीट्स बच जाएंगी, बस ये इन सीट्स पे बस फाइट होगी केवल। तो ये भी है, तो इसको जो है ध्यान में रखना है। तो चलिए मैं पहले भी आप लोगों को बता चुका हूँ, तो चलिए एक एक करके हम लोग डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो उसी के साथ साथ जो भी इस चैनल पर नए हैं इसे सब्सक्राइब कर लें, आप लोग जल्दी से लाइक कर दें, तो आप लोगों के लिए काफ़ी मेहनत की जाती है। आप लोगों का लाइक और कमेंट्स ही, ठीक है, आगे के वीडियोस के लिए मोटिवेट करते हैं, एज अ फ्यूल काम करते हैं, ठीक है। तो चलिए आप लोग इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, और साथ ही साथ जो है बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जो भी इन्फॉर्मेशन है सबसे पहले आप लोगों के पास पहुँच सके। उसी के साथ एक चीज़ और मैं आप लोगों को बता दूं कि जो आप लोगों का Ashram paddhati का जो रिज़ल्ट है वो लगभग 3 महीने तक तो आना ही नहीं है, ठीक है। अगर कोई बता रहा है इससे पहले आ जाएगा तो बिल्कुल लगभग ना के बराबर है, ठीक है, क्योंकि आयोग इतना टाइम लेता है, लगभग 2 से 3 मंथ जो है कंपलसरी है कापी चेक होने में, ठीक है, उसके बाद ही जो है रिज़ल्ट घोषित किया जाएगा, ठीक है। ये चीज़ भी दिमाग में ही रखें आप लोग। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले जो 20 नंबर का क्वेश्चन था उसमें देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या करना था, 5 नंबर में आया था, यहाँ से 3 नंबर यहाँ से मिलेंगे। उसी तरीके से गद्यांश के आधार पर साहित्य की उपयोगिता पर प्रकाश डालना था, 3 नंबर यहाँ से भी मिलेंगे। अवतरण के उचित शीर्षक लिखना था तो ये बिल्कुल आसान था, सब लिख लिए होंगे, 2 मार्क्स यहाँ से मिलेंगे। और संक्षेपण लिखना था तो 5 मार्क्स यहाँ से रख लो, 3 2 5 5 10 3 13, ठीक है। तो यहाँ 20 में जो है लगभग 13, ठीक है, 13-12 एवरेज रहेगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए दूसरा क्वेश्चन, देखिए इन क्या करना था, वाक्यांश को शुद्ध करना था, ठीक है। तो ये लगभग कर लिए होंगे सब, इसमें 3 जो है मार्क्स एवरेज रखते हैं। उसी तरीके से इसमें भी एवरेज हम लोगों के मार्क्स कितने 3 रहेंगे, ठीक है। उसी तरीके से जो दो दो पर्यायवाची रखना था इसमें एवरेज हम लोग 2 ही रखेंगे क्योंकि 2 टफ थे इसमें। उसी तरीके से देखिए क्वेश्चन नंबर 5 देख लेते हैं नीचे का।
अब देखिए इनके विलोम शब्द लिखना था, तो ये भी थोड़ा इसमें दो है, दो टफ थे, ठीक है। तो दो इसमें आसान थे, दो टफ थे, इसमें भी एवरेज हम लोग दो ही लेके चलेंगे, ठीक है, दो से तीन रख सकते हैं, ठीक है। उसी तरीके से देखिए मुहावरे में क्या करना था, मुहावरे लोकोक्तियाँ लिखना था, तो इसमें जो है नीचे वाले दो तो आसान थे, तीन तो आसान थे, तो यहाँ से भी एवरेज हम लोग छः ही रखेंगे, ठीक है। हो सकता है कि, कि जो है तीन एवरेज वाले थे इसमें दो तीन, बाकी जो है एक दो टफ से किसी को वो आता है तो ये नहीं आता है, इसमें ये भी था, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे देख लेते हैं अगला वाला क्या था। इसमें जो है संधि विच्छेद करना था, तो संधि विच्छेद थोड़ा टफ आए थे, ठीक है। पहला तो कर लिए होंगे, दूसरा ज़्यादा लोग गड़बड़ किए होंगे, इसमें भी एवरेज ही वन ही रखेंगे, ठीक है। उसी तरीके से चलिए अगला देख लेते हैं कि समास विग्रह करना था, समास का नाम लिखना था, तो नीचे वाला तो आसान था, ठीक है। उपकुल वाला जो है ज़्यादातर लोग गड़बड़ी किए हैं, तो यहाँ पे भी एवरेज हम लोग वन ही लेंगे। तो चलिए इस तरीके सबको हम लोग ऐड कर लेते हैं। तो देखिए पहले में बारह से तेरह ले लेते हैं, फिर तीन, फिर तीन, फिर दो, ठीक है, फिर दो, उसी तरीके से फिर अगले में चार ले लेते हैं, ठीक है, फिर सात में जो है एक या दो, ठीक है, चलो दो ले लेते हैं। अब देखिए बचा क्या निबंध, निबंध में भी पच्चीस से तीस मार्क्स, बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो चलिए इसको देख लेते हैं, तो इसको भी पच्चीस जोड़ लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग हो जाएगा एवरेज अगर आप लोग लेंगे तो ये आ जाएगा पचपन से लेके, ठीक है, वही साठ वाट के आसपास रहेगा, साठ बासठ, ठीक है। तो ये पचास से साठ के बीच में हिंदी रहेगा, ठीक है। इससे कम जो है बहुत ही मुश्किल है, रेयर है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग देख लेते हैं अगले सब्जेक्ट की। तो ठीक है, वही हिंदी के आप लोग ये रख सकते हैं पचास से लेके साठ के बीच में, ठीक है, यही रेंज रहने वाली है। अब देखिए उसी के साथ साथ हम लोग देख लेते हैं Chemistry की, ठीक है। तो देखिए Chemistry का पेपर सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा दूं, तो पेपर जो है बहुत आसान भी नहीं था, बहुत टफ भी नहीं था, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट था लेकिन ईजी था। जो बन रहा उसके जो है ए बी के नाम बताना था, तो मैंने डिटेल में कराना है, ठीक है। तो ये मैं जो है लेक्चर अपलोड कर दूंगा जल्दी ही, ठीक है। तो उसी के साथ इनके आईयूपैक नेम बताना था, ए बी की क्रियाविधि बताना था, ठीक है। एच प्लस का अटैक कराना था। अब यहाँ पे दो कार्बोकेटाइन बनेंगे, एक बार यहाँ से बनेगा, एक बार यहाँ से बनेगा। तो यहाँ से देखिए बेंजाइल बन रहा है और यहाँ से जो है सेकंड डिग्री कार्बोकेटाइन यहाँ से बनना था, तो बेंजाइल ज़्यादा स्टेबल है, तो यहाँ पे ओ सी एच थ्री आके जुड़ जाएगा आके, ठीक है। जी डबल बॉन्ड को तोड़ देना, हाइड्रोजन लगा देना, एक ये बनेगा, दूसरा ओ सी एच थ्री को इधर जोड़ देना है, ठीक है, इधर हाइड्रोजन लगा देना, तो ये दो तुम्हारे प्रोडक्ट बन जाएंगे। इन्हीं के आईयूपैक नेम बताना था, इन्हीं की मैकेनिज्म बताना था, ठीक है। तो चलिए यहाँ से भी हम लोग एवरेज देखें अगर इस नंबर में, तो एवरेज फिफ्टीन ले जाएंगे सब, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन देखें, एक तो थोड़ा टफ भी था तो सब कर भी नहीं पाए होंगे, और बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं था क्वेश्चन, मतलब नॉर्मल रेंज में था, तो हो सकता है ना ऑर्गेनिक से थोड़ा डर लगता है तो ज़्यादा लोग छोड़ देते हैं क्वेश्चंस। अब देखिए दूसरा क्या था, क्वेश्चन नंबर टू, इसमें क्या कर रहा था, सक्सिनिक एनहाइड्राइड डाला हुआ था। तो देखिए सक्सिनिक एनहाइड्राइड को अगर हम लोग लिखें तो ये होता है, तो ये फ्रीडल क्राफ्ट ये एजाइलेशन कराना चाह रहा था, ठीक है। अब तुम्हारा एच थ्री पी ओ फोर डाला था, ये प्रोटोनेशन करेगा, ये यहाँ आया तो बेंजीन रिंग अटैक करेगी, ठीक है। ये यहाँ, ये यहाँ, ये खुलेगा, वापस में वापस फिर से अटैक करेगा आके, तो ये हमारी कुछ इस तरीके से रिंग बना देगा, ठीक है, इंट्रामोलिकुलर हो जाएगी रिएक्शन। तो ये इसका प्रोडक्ट बनना था। तो देखिए पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, ठीक है, और तीसरा क्वेश्चन, ये तो चलिए एल्डोल से आया हुआ था। तो ये कि तीन नंबर में, ये कितना पच्चीस नंबर में पूछा, यहाँ से भी हम लोग एवरेज रख सकते हैं पंद्रह का ही। अब देखिए दूसरा वाला क्वेश्चन तो काफ़ी लोग छोड़ दिए होंगे, ठीक है, तो स्ट्रक्चर ही बहुत लोग नहीं ड्रा कर पाए होंगे। उसके बाद एसिटिक एसिड की रिएक्शन कराना था, तो ये छः नंबर तो हट ही गए बिल्कुल, उन्नीस बचे, उन्नीस में भी आप लोग चौदह पंद्रह एवरेज रख सकते हैं। अब देखिए ली चैटलियर प्रिंसिपल से आया था क्वेश्चन, ये लगभग सब कर लिए होंगे, ठीक है, तो ईजी क्वेश्चन था। इसमें भी जो है क्वेश्चन नंबर चार में भी वही लगभग जो है पहला क्वेश्चन इसके दो पार्ट में अच्छा हुआ दिया था, तो पहला जो है दस रख लेते हैं, दूसरा जो दिया हुआ था मोल चालकता तुल्यांकित चालकता को समझाना था, तो चलिए लिख लिए होंगे, थ्योरेटिकल क्वेश्चन था। उसी के साथ इसमें एक रिलेशन बताना था, लेमडा एम बराबर होता है क्या, आ, ये हो जाता है valency factor into lambda E Q, ये उसी को डिवाइड करेंगे, ठीक है, नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी का मान रखेंगे, ये आ जाता है। तो वहाँ तक तो कर लिए होंगे, डिफाइन कर लिए होंगे, हो सकता है यहाँ पे गड़बड़ कर दिए हों, तो यहाँ पर भी एवरेज सात रख सकते हैं, सात और प्लस ऊपर के दस सत्रह, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या था, इसमें पूछ रहा था, देखिए ये मैंने कराया हुआ था टेस्ट में, और ये भी कराया हुआ था, ठीक है, ज़्यादातर टेस्ट के ही क्वेश्चन आए हैं। अब देखिए, और जो मैंने टेस्ट सीरीज़ दी है उसमें से तो नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन आए हैं। अब देखिए जो आईयूपैक कराना था, इफेक्टिव एटॉमिक नंबर इसका बताना था, तो ये चलिए दोनों आसान थे, दस नंबर तो ये आसान थे, ठीक है। स्ट्रक्चर ड्रा करना था तो यहाँ पे गड़बड़ी कर दिए होंगे, ठीक है, ये बन जाएंगे, एक सिस बनेगा, ठीक है, एक ट्रांस बन जाएगा, तो दोनों बना लिए होंगे आप, ठीक है। तो एक बार सिस बनाना था, एक बार ट्रांस बनाना था, तो जो सिस वाला होगा वो ऑप्टिकली एक्टिव होगा, ट्रांस वाला ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर भी हम लोग एवरेज दस ही रख सकते हैं, ठीक है। दूसरे वाले में देखिए बहुत लोग स्ट्रक्चर ही नहीं जान पाए होंगे, पर ऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड, तो सबसे पहले पर ऑक्सो लग, लगाना था, ठीक है, फिर डाइसल्फ्यूरिक एसिड दोनों तरफ लगा देना था, आप लोग कर लिए होंगे कुछ मैक्सिमम लोग। चलिए मैं इसको डिटेल में कराऊंगा आगे। अब देखिए उसके बाद क्या है, सल्फर मॉलिक्यूल। अब देखिए सल्फर हमें पता है एस एट फॉर्म में पाया जाता है, इसका क्राउन शेप होता है, एस ई ओ टू ये बेंट शेप का होता है वाटर के तरीके से। तो देखिए इसमें भी हम लोग क्या कर सकते हैं, ये तो क्वेश्चन जो है लगभग जो हटा दीजिए, ठीक है, इसमें दो तीन मार्क्स रख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अगला देख लेते हैं। अब देखिए इसमें देख लेते हैं, ठीक है, हेस के ला बताना था, उसी के साथ साथ उसका एक एप्लीकेशन बताना था। तो हेस का ला तो ज़्यादातर सब जानते हैं, ठीक है, तो लगभग कर लिए होंगे, इसमें भी एवरेज दस ही हो जाएगा नंबर। अब देखिए फॉर्मेलिटी, नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी, इन सब की यूनिट्स बताना था। तो चलिए इसमें नॉर्मेलिटी, मोलैरिटी तो सब कर लिए होंगे, फॉर्मेलिटी ज़्यादातर लोग फंसे होंगे, ठीक है। तो ये कितने मार्क्स में था, दस मार्क्स में, ठीक है, ये पंद्रह मार्क्स में है, पंद्रह मार्क्स है, तो यहाँ भी, यहाँ पर भी आठ से दस।
अब देखिए ये तो हाइब्रिडाइजेशन बताना था, ज्योमेट्री बताना था, तो आसान था, यहाँ से नंबर कटेंगे भी नहीं। तो ये देखिए पंद्रह के पंद्रह नंबर अगर कर लिए होंगे तो सही है, वरना दस एवरेज रख सकते हैं, ठीक है, हो सकता है कोई गड़बड़ किया हो। अब देखिए फास्फोरस के किन्हीं चार ऑक्सी एसिड्स बताना था, ये आसान क्वेश्चन था, ठीक है। यहाँ से भी हम लोग कितना मार्क्स का है, पंद्रह, ठीक है, दस रख लेते हैं। अब देखिए सेकंड आर्डर रिएक्शन करना था तो आप लोग लिख लिए होंगे। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा टफ था, काफ़ी आसान था, अगर इसको इस फॉर्म में अगर ड्रा कर लेते तो बिल्कुल आसान ये क्वेश्चन था, तुरंत पता चल जाता कौन किसका जो है मिरर इमेज है, कौन किसका नहीं है, कौन स्टीरियोमर जो है आइसोमर्स हैं, कौन से डायस्टीरियोमर्स हैं। तो ये भी क्वेश्चन जो है थोड़ा इजी था, लेकिन जो है हो सकता है ज़्यादा लोग गड़बड़ किए होंगे इसमें, और आर एस निकालने में भी गड़बड़ किए होंगे। तो यहाँ से भी क्वेश्चन ये आठ से दस मार्क्स। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या था, ये तो ज़्यादातर लोग छोड़े होंगे, ठीक है, गड़बड़ किए होंगे, क्योंकि यहाँ पे एल डी ए पड़ा हुआ था, एक हमारा नॉर्मल बेस पड़ा हुआ था। तो ये जो है मोर हिंडर्ड साइड से अटैक करता है, लेकिन ये लेस हिंडर्ड साइड से अटैक करता है, ठीक है। तो इस वजह से एक तरफ से सेवन मेंबर्ड रिंग बनेगी, एक तरफ से फाइव मेंबर्ड रिंग बनेगी, ये आप लोगों को करना था। चलिए अगला देख लेते हैं, ऊष्मागतिकी के नियम लिखना था, ये तो आप लोग लिख लिए होंगे। उसी के साथ साथ वांडरवाल, ये क्वेश्चन ज़्यादातर लोग छोड़े होंगे। अगला देखिए, ठीक है, ये तो काफ़ी आसान क्वेश्चन आया था, ठीक है। आ, ये देखिए ये आया है कोलराउश लॉ से, ठीक है, इसी का एप्लीकेशन है। अब देखिए ये क्वेश्चन चलिए छोड़ दो, अगर ज़्यादातर लोग गड़बड़ किए होंगे, ये भी क्वेश्चन गड़बड़ किए होंगे, तो आधे लोग ये कर लिए होंगे सेकंड पार्ट, ठीक है। इसमें थोड़ा सा ट्रिक था। अब देखिए इसमें क्या होगा, रिंग का एक्सपेंशन भी होगा यहाँ पे, ठीक है, और ये ओपन हो जाएगी। अगला देखिए यहाँ पे तो चलिए हम लोग एवरेज पाँच ही मान सकते हैं, यहाँ तो एक क्वेश्चन ऊपर वाला तो बिल्कुल सही था, तो अगर दस नंबर में है तो यहाँ से दस पूरे मिल जाएंगे, ठीक है। अब अगला देखिए ये वाला question number C seven H nine N, तो इसके आइसोमर्स ड्रा करने में ज़्यादातर लोग गड़बड़ी किए होंगे, इसके लगभग सात आइसोमर बनेंगे, ठीक है, इसके भी पाँच ही नंबर रख सकते हैं हम लोग। अब देखिए अगला क्या कह रहा था, ई वन सी बी तो ज़्यादातर लोग कर लिए होंगे, लेकिन एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम जो है बनाने में गड़बड़ी किए होंगे, ठीक है। तो यहाँ से भी एवरेज हम लोग रख सकते हैं पाँच नंबर का। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या था, स्टेबिलिटी को बताना था, ये जो कर लग गया सही है वरना गलत है। तो ये एरोमेटिक है, ये एरोमेटिक है, एंटी एरोमेटिक बनना है, तो सबसे ज़्यादा ये, फिर ये, फिर ये, ठीक है। तो ये कर लिए होंगे तो सही है, तो दस नंबर पूरे पूरे मिल जाएंगे। अब देखिए ये सारे गड़बड़ किए होंगे ज़्यादातर, एक्स सी एफ टू वो भी हाई टेम्परेचर पे, तो ये क्या बनाता है, तो ये हमारा बनाता है एक्स सी एफ सिक्स, इसीलिए फिर से ये दिया हुआ था हाइड्रोलिसिस कराने के लिए एक्स सी ओ थ्री बनता। यहाँ पे देखिए आई टू एफ टू का केवल एक ही मॉलिक्यूल बनता है, कौन, I F seven. तो ये, ये तो ज़्यादातर लोग गड़बड़ी किए होंगे, ठीक है। दस नंबर का था, तीन से चार नंबर बस।
अब देखिए इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप लोग कर लिए होंगे दोनों के, जहाँ तक ज़्यादातर लोग गड़बड़ी किए होंगे प्रोमीथियम में केवल, ठीक है। तो नायलॉन सिक्स और जो है बॉर्न हेबर साइकिल आई थी, ये भी आप लोग कर लिए होंगे। तो इसमें भी लगभग आठ आठ एवरेज हम लोग ले सकते हैं। तो इस तरीके से सारा एवरेज कैलकुलेट करने पे जो हमारा आता है मार्क्स, तो वो देख लेते हैं हमारा कितना बनता है। तो Chemistry में ये हमारा बनता है लगभग वन सिक्सटी फाइव के अराउंड, ठीक है। उसी तरीके से अगर हम लोग हिंदी में साठ भी जोड़ लें तो ये हो जाएगा पाँच, तो ये हमारा लगभग, ठीक है, ये मैक्सिमम तक जाएगा ये, वरना इसकी कट ऑफ जो यही रहने वाली है दो सौ दस से लेके दो सौ पच्चीस से तीस तक, ठीक है, ये इसकी रेंज रहेगी Chemistry वालों की, ठीक है। तो उसी तरीके से देखिए हम लोग मैथ का देख लेते हैं। तो देखिए हिंदी की तो मैंने डिस्कस कर ही ली है, हिंदी की वही जाएगी पचास से लेके सिक्सटी टू तक। अब देखिए मैथ्स वालों का, मैथ्स वालों का जो एवरेज कट ऑफ जाने वाली है वो वन नाइन्टी से लेके दो सौ दस तक जाने वाली है, ठीक है। इसमें क्योंकि क्वेश्चन छूटे ज़्यादा हैं, ठीक है, इसमें क्वेश्चन छूटे हैं, सब पूरे पूरे अटैम्प्ट नहीं कर पाए हैं, इस वजह से जो मैथ्स की कट ऑफ जाएगी one ninety two two hundred and ten, ठीक है, ये हो जाएगा। अब देखिए उसी तरीके से बायो वालों के देख लेते हैं। तो बायो वालों की जो कट ऑफ जाने वाली है, तो जैसा कि मैंने बताया हिंदी तो चलिए फिक्स है सबकी, हिंदी को अगर जोड़ दिया जाए, ठीक है, तो लगभग ये जाएगी एक सौ नब्बे से लेकर दो सौ बीस के बीच में, ठीक है, ये इसकी कट ऑफ रहेगी एवरेज। उसी तरीके से चलिए physics के देख लेते हैं। तो physics की कट ऑफ जो रहने वाली है वो लगभग जो है दो सौ से लेकर दो सौ पच्चीस तक एवरेज रहेगी, ठीक है। और दूसरी चीज़ एक एक चीज़ और मैं बता दूं कि अगर तीन सौ नंबर का ऑप्शनल और हंड्रेड नंबर का कंपलसरी वाला पार्ट, तो फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड का अगर हम लोग चालीस परसेंट निकालें, ठीक है, तो वन सिक्सटी, तो ये मिनिमम कट ऑफ आप लोगों को कंडीशन है कि इतना होना ही चाहिए। अगर इससे आप लोग नीचे हैं तो वो सीट बच जाएगी, ठीक है, वो सीट नेक्स्ट बार ऑफ़र की जाएगी, वो सीट रिजर्व चली जाएगी, ठीक है, क्योंकि ये मिनिमम क्राइटेरिया होता है फोर्टी परसेंट का, ठीक है, तो वो क्रॉस करना ही होगा आप लोगों को।